नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो आज हम बात करेंगे कि हम भी अपनी छोटी सी बालकनी में करी पत्ता का प्लांट आसानी से कैसे ग्रो कर सकते हैं, वो भी एकदम हरा भरा। तो देखिए, ये मैंने कटिंग से ही लगाया हुआ एक प्लांट है मेरा और एकदम मीडियम साइज़ के पोट में ही मैंने इसे ग्रो किया है और बहुत ही अच्छे से ये चल रहा है प्लांट। तो किस तरह से हम हमारी बालकनी में करी प्लांट का पौधा लगा सकते हैं, आइए देखते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे इस साइज़ की एक कटिंग ली थी और बीच में से उसकी प्रूनिंग कर दी थी। जहाँ से मैंने प्रूनिंग की थी वहाँ से दो बड़ी ब्रांचेस निकली थी, तो मैंने उसमें से वापस एक ब्रांच में प्रूनिंग कर दी थी। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो कई सारी ब्रांचेस निकलती हैं यहाँ पे। तो जितना भी हम इसकी ब्रांचेस की प्रूनिंग करते हैं उतनी ही तेज़ी से ये हरा भरा हो जाता है। तो बात है इसे हम किस तरह से कटिंग से लगा सकते हैं। तो हमें यहाँ पेंसिल की साइज़ की एक कटिंग लेनी है। आप उसके करी पत्ता के प्लांट के पेड़ में से आप इस तरह की कटिंग आप ले सकते हैं और उसका जो ये नीचे का हिस्सा है वो ख़ास करके हमें याद रखना है कौन सा नीचे का हिस्सा है, कहीं हमें प्लांटेशन में गलती ना हो जाए। तो यहाँ हंड्रेड परसेंटेज हमारी कटिंग चलेगी, इसके लिए मैं दो चीज़ों का इस्तेमाल करती हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे थोड़ा शहद, हनी लिया है और थोड़ा हल्दी पाउडर। आप चाहे तो यहाँ पे रूटिंग पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैं मेरी मोस्ट ऑफ सारी कटिंग्स इसी से लगाती हूँ। तो सबसे पहले हमें कटिंग को इस तरह से तिरछा काट लेना है, देखिए, जिससे कि रूट्स डेवलप होने में आसानी होती है। तो कटिंग को हमें इस तरह से अच्छे से काट लेना है, आप देख सकते हैं। अब इस नीचे के जो कटिंग के हिस्से को हमें जहाँ से ये हमने कट किया है वहाँ से उसकी जो छाल है, उसकी जो परत है, उसे हमें हल्की हल्की छील लेनी है, जिससे कि रूट्स को निकलने में ज़्यादा मुश्किल ना हो। तो यहाँ पे मैंने एक इंच जितना यहाँ पे थोड़े थोड़े हल्के हाथों से छील लिया है इसे, देखिए।
तो हम आसानी से कटिंग्स घर में लगा सकते हैं। दो तीन तरह के अच्छे से हम यहाँ पे ध्यान रखते हैं बातों का, जिससे हमारी कटिंग्स आसानी से चलती है। देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे अच्छे से कटिंग को तैयार कर लिया है। अब इस कटिंग को जो नीचे का हिस्सा है, उतने हिस्से को हम हनी में डुबोएँगे। आप चाहे तो इसमें पाँच से दस मिनट रख भी सकते हैं। देखिए इस तरह से। और इसे हनी वाले हिस्से को हम अब हल्दी पाउडर में लगा देंगे, जिससे कि अच्छे से हल्दी सर, हर तरफ़ लग जाएगी। तो इससे क्या होता है दोस्तों, हमारे रूट्स को आसानी होती है और ये यहाँ पे रूटिंग पाउडर का ही काम करता है। तो मैंने यहाँ पे एक ऐसा मेरे पास डिब्बा जैसा पड़ा हुआ था, जिसमें मैंने एक तरफ़ मिर्ची लगाई है, आप देख सकते हैं। उसी में मैं साइड में ये प्लांट लगा रही हूँ, क्योंकि पोट में ऑलरेडी मेरे पास ये प्लांट है। तो यहाँ पे जहाँ हमने शहद और हल्दी लगाया है, वो वाले हिस्से को अच्छे से हम मिट्टी के अंदर लगा देंगे। कटिंग लगाते समय हमें यहाँ पे कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं देना है। नॉर्मली मैं यहाँ पे गोबर के खाद का ही इस्तेमाल करती हूँ और कोई वेजिटेबल को ज़्यादा मैं फर्टिलाइज़र नहीं देती हूँ। तो बस यहाँ पे हमने कटिंग लगा दी है और आराम से 20 से 25 दिन के अंदर यहाँ पे अच्छे से ये कटिंग चलना शुरू भी हो जाएँगी। तो थोड़ा सा पानी डाल देंगे। इस कटिंग को हमें एक सप्ताह तक छाँव में रखना है। उसके बाद तीन से चार घंटे की धूप आए इसी जगह पे हमें इसे रखना है। तो देखिए ये वाला मेरा प्लांट मैंने डेढ़ साल पहले कटिंग से ही लगाया था और अभी ये कितना बड़ा हो चुका है। इसकी प्रूनिंग करने की तो मन नहीं, हमें नई नई ब्रांचेस की प्रूनिंग करना अच्छा नहीं लगता है, पर प्रूनिंग करने से बहुत सारी ब्रांचेस निकलती है और हमारा जो पौधा है वो एकदम घना हो जाता है। तो मानसून तो आ रहा है तो मानसून में ज़रूर से आप अपने करी पत्ता के प्लांट की प्रूनिंग कीजिए और एकदम उसे बजी बजी बना दीजिए। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको मेरा आज का वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.